क्लाश 10 तो 12 के जितने भी एस्टुडेंट इस वार एक्जाम देने वाले हैं उन से भी एस्टुडेंट के लिए बोट की ओर से ये निर्देश दिये गया है कि किस तरह से आप बचे हुए समय में कौन-कौन सा लेशन को पढ़ना और 37 किस धैंग से आप लोग को तयारी करना है जिससे आप एक्जाम में अच्छा अंक ला सकते हैं एक्जाम में अच्छा परदर्शन कर सकते हैं एक्जामनर के दोवार खूद आप लोग को बताई गई है कि इस तरह से कोश्चन सेट किया जाता है तो इस वीडियो में लाश्ट तर बने रहे रहे गा तभी आप आप लोग को बात किया जाए तो NC80 को किताब को अच्छे धंग से पढ़ना और उन ही से आप लोग को त्यारी करना है यह आप लोगको असपरश्टू से बौट के दुवारा निर्देश दिया गया है आप लोगको कहना यह हुआ कि NC80 से अगर आप तैयारी करते हैं तो दे को परना कैसे आप लोगों को तैयारी करना है इस वीडियों में लाश्टर बने रहेगा और किस तरह से आप लोगो पैटाने इस वार आ रहा है बोड़ी जामें वीडियों को लाश्ट तक जरूर देखेगा तभी आप लोगो लिए फैदे मन्त होगा बच्चे आप किसी कोचन में टग गए है या प्रोलम हो रहा है तुसके को फोटो कीचिए क्रॉप कीजिए और सब्सक्राइब को मिलेगा अभी चाल रहा है लाइव क्लास है हिंदी और इंग्लिश दूनों मेडिया में तो तीन कड़ों से धीक बच्चे ने इसाइब को डॉ ना करें इनशी आटी की किताबों को पढ़ाई करें यानि आप लोगो सबस्क्राइब को पताई गया यानि आप लोग को यह स्पस्ट रूप से बताई गया प्रोफेसर के दुवारा बताई जाती है जहां पर आप लोग को टेली काॉसलिंग होती है अगर आप एक्जाम में अच्छा एंक लाना चाते हैं तो अगर आप लोग को गेस पेपर या गूगल से एंक गेस को लिखकर आप लोग को कोशन को एक्जाम में लिखते हैं या उस नंक से आप लोग तैयारी करते हैं तो एक आउसत एंक ला सकते हैं जिसमें आप एक्जाम म में के दोरान सोंबर्क सिच्छक MP त्रिवेदी पस्चार्थियों के दी पटना में 20 विद्यालाज के टॉप भी भागिये अधियाच आप लोग को त्रिवेदी के मानों तो इस वार बिग्यान के प्रस्णों की संख्या बढ़ी जाएगे त्रिवेदी ने कहा कि बैकेलपी प प्रस्ण पुछे जाएंगे जिन में आप लोग को 50 प्रस्ण को जवाब देना होगा पचास पर एक्स्ट्रा में दिया जाएगा सभी लगूत दीर आप सभी सब्जेक्ट में आप लोग को इस तरह से पैटर्न में बदलाव किया गया है जिससे सभी स्टुडेंट का फाद आप लोग को जरूर देखने के लिए बोला गया जो मोडल पेपर जारी किया जाता है जो आप लोग को बार्केट में उनने मोडल पेपर को अबस देखें मोडल पेपर से आप लोग को फादर क्या होगा इसके उनसारे हाँ पर बताए गया कि कोस्लिंग के दोरान त्रिवे रहेगा इस वार सभी चैप्टर सो बेसिक चीज़ की जरूर पढ़ें यानि सभी चैप्टर को आप लोग को बेसिक जो होता है इससे आप एक्जाम में अच्छा आंक ला सकते हैं जाम में अच्छा परदसन कर सकते हैं जारी किया जाता है विहार बोड वाला दुवारा उनसे आप लोगो देखा जाए तो 80-85 परशन्ट कोशन से मुझी से आप लोगो भीरता है प्रशन को बोड इजाम में आता है इसके लिए भीरत उस्पष जारी किया जाता है उसके बोड नहीं को जारी किया जाता है इस वार देख से तने हैं आप लोगो वैकेलपी प्रशनों की संक्या सभी सब्जेक्ट में आप लोगो बढ़ा रहेगा इस तरह से सभी अनुसार आप लोग को बताई गए गिग जो भी subject का ऐगए पर ऑप लोग को जी बियान के बारे में बताई गई है जहां पर आप लोग को 100 नमबर का total आप लोग को ऐग्जाम होता उसमें आप लोग को 30 संक का परियोगिक होता 70 मंको सेधानती और और सोजेक्टी दोनों प्रस्ण को होता है लेकिन आप लोगों को जिसमें भी सभी सजेक्ट में 50% और जेक्टी पिछले साल के अनुसार पूछा जाएगा लेकिन इस वर बैकल्पी संक्षों बढ़ा रहेगा यानि आप लोगों को 50% पिछले साल पूछा गया पुछा गया था 50% प्रस्ण तो इस वर 100% प्रस्ण रहेगा जिसमें 50 गों को जवाब देना है और 50 एक्ष्टा प्रस्ण दिया जाएगा सभी में लगूत दीर सभी प्रस्णों में ताकि एक्जाम जदा है आप लोगों को प्रस्ण रहेगा उससे आप असानी से कम समय में सोल्व करके असानी ढंक से आप एक्जाम में अच्छा आंक ला सकते हैं एक्जाम में प्रस्ण कर सकते हैं तो इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा दोस्तों में सेर कर दीजे ताकि सभी लोग जान सके इसके बारे में और साथी साथ एक्जाम में अच्छा आंक ला सके मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिए जाहिए वरत बंदे मातर हैं